हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में भूगोल के 10 लघु उत्तरीय प्रश्न बताएंगे। ये जो 10 लघु उत्तरीय प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और इस 10 प्रश्न को अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं तो भूगोल से एक भी लघु उत्तरीय प्रश्न आपका नहीं छूटेगा, ये हमारा गारंटी है। तो वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लीजिएगा ताकि जब भी लाइव Class हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि मुंबई को सूती वस्त्र की राजधानी क्यों कहा जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि मुंबई को सूती वस्त्र की राजधानी क्यों कहा जाता है। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। मुंबई को सूती वस्त्र की राजधानी इसलिए कहा जाता है कि सिर्फ मुंबई में भारत का लगभग एक चौथाई सूती वस्त्र तैयार किया जाता है, इसीलिए मुंबई को सूती वस्त्र की राजधानी कहा जाता है। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि मुंबई को सूती वस्त्र की राजधानी क्यों कहा जाता है। तो मुंबई को सूती वस्त्र की राजधानी इसलिए कहा जाता है कि सिर्फ मुंबई में भारत का लगभग एक चौथाई सूती वस्त्र तैयार किया जाता है, इसीलिए मुंबई को सूती वस्त्र की राजधानी कहा जाता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि कृषि पर आधारित उद्योग से क्या अभिप्राय है, कुछ उदाहरण दीजिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि कृषि पर आधारित उद्योग से क्या अभिप्राय है और कुछ उदाहरण भी देना है। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। जिन उद्योगों के लिए कच्चा माल कृषि से प्राप्त होता है उसे कृषि पर आधारित उद्योग कहते हैं। तो कृषि पर आधारित उद्योग किसे कहते हैं? तो जिन उद्योगों के लिए कच्चा माल कृषि से प्राप्त होता है उसे कृषि पर आधारित उद्योग कहते हैं। और यहाँ पे उदाहरण देख लीजिए, सूती वस्त्र उद्योग। तो सूती वस्त्र किससे बनता है? तो ये कपास से बनता है। और कपास कहाँ से आता है? तो कृषि क्षेत्र से आता है। और चीनी उद्योग में चीनी किससे बनता है? तो गन्ना से बनता है। और गन्ना कहाँ से आता है? तो गन्ना कृषि से आता है। तो ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि कृषि पर आधारित उद्योग से क्या अभिप्राय है, कुछ उदाहरण दीजिए। तो जिन उद्योगों के लिए कच्चा माल कृषि से प्राप्त होता है उसे कृषि पर आधारित उद्योग कहते हैं। और इसका उदाहरण हो जाएगा सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग आदि। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर।
तीन नंबर प्रश्न है कि रबी फसल क्या है, चार उदाहरण लिखिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है यह आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि रबी फसल क्या है, चार उदाहरण लिखिए। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। रबी फसल को शीत ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के बीच में बोया जाता है तथा ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के बीच काटा जाता है, उसे रबी फसल कहा जाता है। तो रबी फसल किसे कहा जाता है? तो रबी फसल को शीत ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के बीच में बोया जाता है तथा ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के बीच में काटा जाता है, उस फसल को रबी फसल कहा जाता है। और रबी फसल का उदाहरण यहाँ पे गेहूं, जौ, चना, टमाटर है। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। समझ में आ रहा है तो प्लीज आप लोग वीडियो को एकदम शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि वायु परिवहन के प्रमुख विशेषताओं को लिखे। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको वायु परिवहन के प्रमुख विशेषताओं को लिखना है। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। वायु परिवहन के प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला विशेषता देख लीजिए, यह सबसे महंगा परिवहन का साधन है। जो वायु परिवहन है ये सबसे महंगा परिवहन का साधन है, ये पहला विशेषता हो गया। अब हम यहाँ पे दूसरा विशेषता देखेंगे, इसके द्वारा तीव्रतम यात्रा संभव है। जो वायु परिवहन है इसके द्वारा तीव्रतम यात्रा संभव है, यानी वायु परिवहन के द्वारा यात्रा करने में बहुत ही कम समय लगता है। और यहाँ पे तीसरा विशेषता देख लीजिए, इसके द्वारा आरामदायक यात्रा मिलता है। वायु परिवहन के द्वारा आरामदायक यात्रा मिलता है। और यहाँ पे चौथा विशेषता देख लीजिए, इस परिवहन में ट्रैफिक जाम की समस्या नहीं होती है। जो वायु परिवहन होता है इसमें, इस परिवहन में ट्रैफिक जाम की समस्या नहीं होती है। तो ये था वायु परिवहन के प्रमुख विशेषताएं। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि इन सीटू प्रयास क्या है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि इन सीटू प्रयास क्या है। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। वन जीवों को उनके प्राकृतिक आवास में संरक्षित करने का प्रयास इन सीटू प्रयास कहलाता है। इससे पर्यावरण संतुलित रहता है। तो इन सीटू प्रयास क्या है? तो वन जीवों को उनके प्राकृतिक आवास में संरक्षित करने का प्रयास को ही इन सीटू प्रयास कहा जाता है और इससे जो पर्यावरण होता है ये संतुलित रहता है। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। समझ में आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को एकदम शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आपको बोल देना है कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर।
छह नंबर प्रश्न है कि जमालपुर में किस चीज़ का वर्कशॉप है और यह क्यों प्रसिद्ध है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है यह आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि जमालपुर में किस चीज़ का वर्कशॉप है और यह क्यों प्रसिद्ध है। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। जमालपुर में डीजल इंजन का वर्कशॉप है, यह एक बड़ा रेलवे वर्कशॉप है। जमालपुर में डीजल इंजन का वर्कशॉप है, यह एक बड़ा रेलवे वर्कशॉप है जिसका स्थापना जमालपुर में 1875 ईस्वी में किया गया। इसमें 10,000 मजदूरों को रोजगार मिला। यह एशिया का सबसे पहला वर्कशॉप है। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि जमालपुर में किस चीज का वर्कशॉप है। तो जमालपुर में डीजल इंजन का वर्कशॉप है। यह एक बड़ा रेलवे वर्कशॉप है जिसका स्थापना जमालपुर में 1875 ईस्वी में किया गया। इसमें 10,000 मजदूरों को रोजगार मिला। यह एशिया का सबसे पहला वर्कशॉप है। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि भारत के चार राष्ट्रीय उद्यानों के नाम लिखिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको भारत के चार राष्ट्रीय उद्यानों के नाम लिखना है। तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं। भारत के चार राष्ट्रीय उद्यान के नाम निम्नलिखित है। पहला यहाँ पे देख लीजिए कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, और कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो उत्तराखंड में है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे दूसरा देख लीजिए रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो राजस्थान में है, इसे आपको याद रखना है। तीसरा देख लीजिए मानस राष्ट्रीय उद्यान, और मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो असम में है, इसे आपको याद रखना है। और चौथा यहाँ पे बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो मध्य प्रदेश में है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। तो यहाँ पे प्रश्न पूछ रहा था कि भारत के चार राष्ट्रीय उद्यानों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे भारत के चार प्रमुख राष्ट्रीय उद्यानों का नाम है। यहाँ पे पहला है कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो उत्तराखंड में है, दूसरा है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो राजस्थान में है, तीसरा है मानस राष्ट्रीय उद्यान जो असम में है, और चौथा है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो मध्य प्रदेश में है। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर।